नमस्ते दोस्तों मैं हूँ लखन गोड और आप देख रहे हैं टेकनलोजी सीकोई यूट्यूब चैनल दोस्तों एक multi vendor e-commerce website जो है किस तरीके से बनाई जाती है आज के अपनी स्वीडियो में आज हम इसके उपर बात करेंगे तो यहां पर जो है वर्डपरेस के उपर एक multi vendor e-commerce website के बारे में बात की जा रही है तो wordpress के बारे में मैं भी आप लोगों को पता हो कि wordpress के इनदर काफी तरह की websites बना ही जा सकती है नॉर्मली e-commerce website बनाना wordpress के उपर काफी आसान होता है कोई भी वेक्ती जो है अपना यहां पर आप कोई भी एक प्रीमियम थीम का यूज कर सकते हैं, जिससे कि आपका लुक एंड फिल वेबसाइट का एड़म प्रोफेशनल हो, तो यहां पर जो है, मैं फ्रंट एंड आपको दिखा रहा हूं, यह एक मल्टी वेंडर एक कोमर्स वेबसाइट है, यहां पर मल्टी वेंडर का जिकर, अगर मैं कर रहा हूं, तो जब किसी वेबसाइट पर नॉर्मल यूजर अपने प्रोड़क्ट को परचेस कर सकता है, और उसको इजीली अपने आपर मंगवा सकता है, शिपिंग करवा सकता है, लेकिन मल्टी वेंडर वेबसाइट जो होती है, वह इ यूजर अपना एक अकांट बनाता है, सेम एज वो एक सेलर अकांट बनाने के भी फैसिलिटी दिवी होती है, तो फर्स्ट जो है, इसका लुक और फिल देख लेते हैं, जश्ट यह यहाँ पर केटेगरीज दिवी है, केटेगरीज के अंदर सब केटेगरीज है, यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से प्रोड़क का डिस्प्ले हो रहा है, और यहाँ पर प्रोड़क्ट जो है भी डमी प्रोड़क्ट डले हो गए और जो रेट्स हैं वो भी डमी है, आप बहुत अच्छे तरीके से अपने e-commerce फ्लेटफर्म को डिजाइन कर सकते हैं, आपर बैनर्स जो है वो कुछ तरीके के दी हो है, तो आप अपने जो भी अपने फ्लेट जो आपके प्रोड़क्ट हो उनके आपर बैनर्स बना के लगा सकते हैं, इस तरीके से आप अपने प्रोड़क्ट को डिस्पले कर सकते हैं, आप अपर अद देख सकते हैं, काफी अच्छा लुक एंड फूल जो है इस वेबसाइट का है, यहाँ पर नीचे कॉन्टेक्ट डिटेल्स वगरा डली भी है, और कुछ इंपोर्टेंट लिंक्स जो वेबसाइट के लिए इंपोर्टेंट होती है, तो नाव जो है हम लोग क्योंकि मेल्टी वेबसाइट का बात कर रहे हैं, तो यहाँ जश्ट लोगिन के ओपर क्लिक करेंगे, और जैसे ही यहां पर login के ओपर click करेंगे तो यहां पर जो पहले से user है वो अपना ID और password डाल का login तो सकता है यहां पर create an account के ओपर जैसे ही click किया जाता है जैसे ही हम login के ओपर click करते हैं यहां पर normal ID और password डाल पर login किया सकता है पर जिक स्टोड कि तरब अगर आप दिखीकिन तो यहां पर एक Ooh यहां पर इसे कस्टमर और वेंड़र दो तरह के जो हैं पर आप्शन आ रहे हैं नॉर्मल वेब्साइट के अंदर सिप कस्टमर का रप्शन होता है वेंडर का करते हैं तो जैसे हम रेंडर पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि वेंडर की पुरी जय को यहां पर आ एक वेंडर अपना रिजिस्टेशन करके जब लॉगिंग कर लेता है तो यहां पर उसको जो है काफी सारी चीजे जो है वो जो है अकाउंट दिखाए दे रहा है जैसे ही कोई वेंडर जो है अपना नया रिजिस्टेशन करता है तो यहां पर जो है वो उसको एक मेसेज़ प्राप्त होता है कि जो आपकी लोग इन डिटेल है वो आपको जैट को एमेल आइडी के ऊपर भेज दी गई है तो जैस्ट मेल डी CHECK करते है यहां पर देखिए आप ये जो है दो मेल मुझे है अपर प्राप्त होऊ है पहला जो है ये अकाउंट क्रेटेट का मैल है जहां पर देखिए ये एक आया कि जो आपका अच्छा एकांट क्रेटेड है और इसमें पास्वर्ड जो है कंप्यूटर जनरेटेड पास्वर्ड भी मुझे मेल पर आगया है ज़स्ट इसको कॉपी करके में लॉगिन करूंगा तो जैसे ही मैंने यहां पर लॉगिन किया आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर जो है देश्बोड पर सारी चीज़ डिस्पली हो रही है तर यहां पर go to vendor dashboard जो है वो उसका option यहां पर आ रहा है जिसे ही go to vendor dashboard के उपर मैं click करूँगा तो मुझे vendor का जो dashboard ही वेज़ड़ यहां पर display होना start हो जाएगा तो यहां पर जो है vendor dashboard के ऊपर मैं आ चुका हूं और यहां पर आप देख सकते हैं पुरा जो डिस्पले हो चेंज हो चुका है पूरी तरीके से तो डेश बोड आपको कुछ ऐसा दिखेगा जहां पर आपका बैलेंस कितना अवेलेबल है कितने अपने अर्निंग की वो सारी चीजी जो हैं पर डिस्पले होंगी देन admin की तरब से अगर कोई message है तो यहांपर आपको डिस्पले होंगी इसके बाद में coupons जो है यहांपर अपने coupons वगए क्रियेट कर सकते हैं यहांपर आप देख सकते हैं यह 8 coupons के उपर जब भी क्लीक करेंगी तो आप coupon वगए म्गएर क्रियेट कर सकते हैं और next option है यह यहां पर select करके और यहां पर product का description यह सारी चीज़ डिटेल जो है आप डाल के इसको save करेंगे करने के बाद में जो है जब यह product आपका save हो जाएगा तो edit option यहां पर आजाएगा उसके बाद में अगर आपको कोई order आता है तो order का detail जो है पूरा यहां पर आपको लिखाई देता है इसके बाद में आपकी earning अगर आपके अंडर जो है आपकी team वगरा काम करती है तो उसका प team member के रूप में earning जो है वह आपको यहां पर आपकी दिखेगी just next option जो है warning का जब भी कोई sale होगी तो वह जो earning है वह आपको यहां पर display होगी यह जो है seller को क्या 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 चीजे दिखेंगी उसका पूरा demonstration है यह payouts जो है वो उसकी यहां से request seller जो है वो कर सकता है तो admin के पास request जाएगी और admin जो इसको approve करेगा और seller को payment करेगा उसी तरही से यहां पर reviews वगेरा जो है वो भी अगर कुछ है admin की तरफ से तो यहां पर दिखेंगे अगर कोई refund की request आती है जैसे आपका product किसी person ने return कर दिया या उसको पसंद निया उसने refund के लिए request जा लिए तो यहां पर आप देख सकते हैं तो इस तरीके से कुछ जो है seller का dashboard है जिसके अंदर आप यहां पर setting में अगर जाएंगे तो आप जो है आपका store की information यहां पर पूरा डाल सकते हैं जैसे की जो आपका store का address क्या है उसको phone number about आपके store के बारे में detail कुछ photo image banner बगर है यहां पर डाल सकते हैं तो इसके बाद में support यहां पर है अगर की जपरिकार का support आप provide करना चाहें store notice store policies अगर आपकी कुछ है search engine optimization की लिए settings जो है वह आप यहां से कर सकते हैं तो काफी साथी चीजी जो है वह एक seller के dashboard यहां पर हमको दिखाए देथी इसके अंदर जो plugin यूज हुआ है इसका नाम है market king तो यह plugin जो है काफी अच्छा plugin है एक multi-vendor e-commerce platform create करने के लिए wordpress के लिए अभी जो है हम admin panel पर है और admin panel पर चीज़े किस तरीके से work out करती है थोड़ा सा एक बार इसके बारे में समय लेते हैं just wordpress का जो dashboard होता है वो आपको पता ही है कि किस तरह का होता है तो same dashboard है और बाकी सारी चीजी जो इसमें है यहां पर portfolio यह वो काफी सारे जो functions available है main function जो हम WooCommerce की बात करेंगी WooCommerce का प्लगीन होता है जो किसी भी WordPress website को एक e-commerce website बनाने के लिए यूज होता है तो यहां पर आप देख सबते हैं यहां पर orders में आपको orders दिख जाएंगे customer में customer coupons वगरा अगर आप create करना चाहते हैं तो as an admin आपको यहां पर सारी चीजे लिखेगी और अगर आप एक admin के तोर पर भी products वगराइट करना चाहते हैं तो products की सारी डिटिल यहां पर है just all products पर क्लिक करेंगी तो आपको सारे products यहां पर display होना start हो जाएंगे यह कुछ products यहां पर display हो रहे हैं तो अगर आप नया product आट करना चाहते हैं तो आप just add product के उपर क्लिक करेंगे और आप एक नया product भी यहां आट कर सकते हैं यह उसके बाद में category जो है वह यहां से आप मैंश कर सकते हैं इसके लिए separate videos अवलेवल हैं जो कि आप मेरे playlist में जाके चेक कर सकते हैं फिलाल जो है multi vendor का जो function हैं उसको understand करने कोशिश करेंगे मार्केट किंग यह जो एक plugin है जो यहां पर आपको दिख रहा है इसके अंदर जो है एक admin जो है वह किस तरीके से सारी चीज़े मैनेज करता है उसको पूरा डिटेल यहां पर दिया हुआ है ज़स्ट डेश्बोर्ट के उपर क्लिक करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं जब डेश्बोर्ट पर किलिक करते हैं तो यहां पर सेल्स की समरी जो है वह पूरे यहां पर दिखाई दे रही है कि जो भी सेलर्स हैं उनकी अकाउंट से कितना सेल्स हुआ है क्या हुआ है और अगर कोई seller registration होता है तो उसका पूरे detail आपको यहां पर display होता है इसमें कि आप उनको अप्रूव कर सकते हैं sellers को यहां पर कुछ announcements हो तो वह आप कर सकते हैं यहां पर vendor group है तो अगर किसी vendors का अगर कोई group बनाना चाहते हैं तो यहां से create कर सकते हैं यहां पर जो है vendor's की detail है messages यहां पर है तो basically admin के पास में सारही rights जो हो होते हैं यहां पर अगर payout की request आती है तो वह आप यहां से देख सकते हैं यह आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर जो है registration वगरा की details है और यह setting है यहां पर कि आपका registration form है उसको आप किस तरह से यहां पर manage कर सकते हैं उसमें कोई field rate करना चाहें या उसको delete करना चाहें तो वह आप यहां से कर सकते हैं वह fields को आप manage कर सकते हैं यहां से यहां पर आप देख सकते हैं किस किस तरह की फिल्ट जो है manual approval है क्या है तो यह चीज़े हैं यहां से manage कर सकते हैं बागी की detail आपको पता ही है अगर pages में जाएंगे तो आप pages create कर सकते हैं यहां पर आप comments जो है वह आपको दिखेंगे contact details यहां से update कर सकते हैं testimonials यह जो है सारे plugins जो इस particular e-commerce platform को बनाने के लिए use हुए हैं तो यहां से जो है आप setting कर सकते हैं then और भी काफी सारे tools हैं जिसको हम next video में discuss करेंगे फिलाल जो है multi vendor की settings है उसके लिए हमने यह video create काफी लंबा हो गया video तो अगर आप अपना खुद का एक e-commerce platform create करना चाहते हैं तो आप हमसे contact कर सकते हैं screen के उपर आपको number दिख रहा इस number पर आप click करके जो है हमें contact कर सकते हैं अगर आप इस तरह का कोई भी e-commerce platform अपने लिए बनवाना चाहते हैं तो definitely हम आपके उसमें पूरी मदद करेंगे और यह एक overview था मैंने जिसके अंदर सारी चीज़े आपको दिखाएगे यह वीडियो काफी लंबा होगया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को like करें और share करें तक कि कुछ लोग जो अपना online platform create करना चाहते हैं उन लोगों की मदद हो सके वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद थैं